Hello world, my name is Vaseem, I am a full stack web developer. आज की इस वीडियो में हम कुछ टिप्स के बारे में बात करेंगे, जो कि आपको अपना पहला टेक्निकल इंटर्व्यू क्रेक करवाने में मदद कर सकती हैं. तो क्या है वो टिप्स जानेंगे इस वीडियो में? टिप नमबर वन, प्रिपेर फॉर कॉमन इंटर्व्यू क्वेश्चन्स. माइ डियर, लाइफ का चाहे पहला इंटर्व्यू हो या फिर दसवा. कुछ basic questions होते हैं, जो कि हर एक candidate से पुछे जाते हैं. और वो बिल्कुल basic questions होते हैं. Starting question यही होगा, tell me about yourself. तो इस question का answer तुमारे पास 3-4 versions में होना चाहिए, ताकि अलग-लग interviews में अलग-लग बोल सको. दूसरा question हो सकता है, what are your strengths or weakness? और why you are suitable for this position? तो यह कुछ basic questions हैं, जो कि हर एक interview में पूछे जाएंगे. तो इनकी तैयारी पहले से करके जाना, बहुत कुछ set of answers इनके बनाके रख लो, ताकि आगे काम आते जाएं. Tip number 2, be genuine or real. इंटर्वीज के दुराँ जितने genuine, authentic or real रह सको, उतने रहने की कोशिश करना. कोई भी गलत information शेर मत करना, जो भी information या फिर जो भी data तुम तुमारे बारे में शो करोगी, वो आगे जाके cross verify होगा, cross check किया जाएगा. Okay, for example, तुमने अपने resume में add कर दिया, 10th के अंदर 70%, but तुमारे तुमारे 50% जीते है, तुमारे mark sheet भोलती है, तो वो आगे जाके देखी जाएगी, जो भी, अगर तुम फ्रेशर हो, तो definitely देखी जाएगी, तुमारे documents देखे जाएगे, तुमारे certificates देखे जाएगे, बागी company to company, company to company, to depend करता ही है, because basically होता है, employee का background verification भी होता है, यह भी एक term होती है, कभी future में बताऊंगा इसके बारे में, तो point बस कहने का यह यह, कि जो भी information share करो, वो real करना, एक example इसका यह हो सकता है, कि कई बाग fresh year, या फिर experience person भी यह चीज़ करता है, salary negotiate करने के चकर में, या फिर salary बढ़वाने के चकर में, यह बोल देते हैं, कि हमारे पास पहले से किसी company के तरफ से offer है, तो यह company आपको ज्या information share करो, सब real information share करना, authentic, genuine रहना, अब अगर technical interview के लिए जा रहे हो, तो my dear, थोड़ा बहुत तो code भी लिखवाया जाएगा, तो यहाँ पर point number 3 आता है, prepare some basic programs, अब basic program से क्या मतलब है भी या, basic program से मेरा मतलब है, C language में जो तुमने basic program बनाए, for example, prime number हो गया, five and a की series हो गया, factorial number ह या फिर कुछ arrays and loops के program हो गए, pattern अगरा के, तो यह भी थोड़े बहुत देख लेना, because interview के दोरान यह पूछे ही जाएंगे, okay, language matter नहीं करेगी कि कौन से language में तुम वो program लिखते हो, but program जरूर पूछे जाएंगे, okay, अब हो सकता यह भी, कि वो program जो है, तुमको paper पे लिखव जादा attention मत लेना, I mean to say, और थोड़ा बहुत company के level पे भी depend करेगा, अब अगर तुम अपने शहर में किसी company में जा रहे हो, तो वहाँ पे थोड़ा बहुत basic को साजाएगा, कल को Google पे जा रहे हो, तो जाएट सी बात है, उस level की coding तियार करने पड़ेगी, okay, tip number 4, अगर technical interview के ले जा रहे हो, तो इसको miss मत करना, prepare oops concept, object oriented programming, ये topic 101% पूछा जाएगा, अब इसमें कुछ basic questions हो सकते हैं, like what is class, what is object, what are the benefits of oops, what are the features of oops, what is polymorphism, what is inheritance, ये बहुत basic questions हैं, जो कि साइद पूछे जाए, दूसरे तो होई सकते हैं, थोड़ा बहुत Google कर सकते हो कि oops से related क्या questions होते है जो कि interviews में पूछे जाते हैं, मेरा बस point यह है कहनेगा कि oops को miss मत करना, because real world में जितने भी frameworks, या फिर CMS, या फिर libraries होती हैं, सारे oops based होती हैं, कोई भी नई बात नहीं है, ठीक है, तो इसलिए companies बहुत जादा focus करती हैं, object oriented programming पर, तो इसको miss मत करना, last tip and सबसे जरूरी tip, be confident, अ जाओगे, तो दिकत हो सकती है, दूसरी बात है कि यह देखो, interviews को ना, थोड़ा बहुत lightly लो, जादा serious मतलो, because interview end of the day है क्या, दो लोगों के 20 की आपस की भात चीती तो है, बस जिसमें सामने वाला आप से कुछ questions कर रहा है, उन questions का अगर answer आपको आता है, तो बता दो, नहीं में तो पूछेगा नहीं, जो भी पूछेगा, आप से related ही पूछेगा, तो अगर answer आता है, तो बहुत अच्छी बात है, आप अच्छे वे में explain करो, अगर नहीं आता तो कोशिश करो कि अपने assumption वगरा लगा सको, मतलब gas कर सको, और बिलकुल भी नहीं आता, तो साफ साफ कि यार, I don't know about it, right, वो बूरा तो माने का नहीं, तो बस point ही, यह मेरा कहरेगा, कि थोड़ा वो confidence रखना जरूरी है, during the interview, okay, so that's it for this video, अब अगर वीडियो में मेरे साथ अभी तब मनेगे हो, my dear, तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरू कर देना, चैनल पर पहले ही दूसर सब्सक्राइब तो, I will reply you as fast as possible, okay, चैनल पर वीडियो के अधर, till then, bye-bye.